Jai Hind, वंदे मातरम सभी साथियों को। इंडियन आर्मी की तैयारी करने वाले मेरे सभी साथियों को Jai Hind, वंदे मातरम। साथियों, आज हम Jabalpur gd का पेपर सॉल्व करने वाले हैं। ये Jabalpur gd का पेपर है, तो आप सभी जो जीडी की तैयारी कर रहे हैं आपके लिए ये, ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहने वाली है, क्योंकि आपको जो जीडी का जो question paper है आपको पूरा ए टू जेड सॉल्व देखने को मिलने वाला है मेरे इस वीडियो पर। तो अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप स्क्रीन पर देख रहे हो ये Jabalpur gd का पेपर है। तो साथियों, ये सौ नंबर का पेपर आता है, आप सभी को पता है। आपको पास मार्क्स पैंतीस अंक लेकर आना पड़ता है, परंतु, परंतु आप पैंतीस अंक पर पास नहीं होते हो। आप सभी को पता है अब इंडियन आर्मी के पेपर में भी अब मेरिट बनती है, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को, और पूरा ए टू जेड मैं आपको पूरा सॉल्व इस वीडियो पर देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सेशन ए पर साथियों आपका सामान्य ज्ञान रहता है। सामान्य ज्ञान में आपके पंद्रह क्वेश्चन दिए होंगे, ठीक है। पंद्रह क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, रूसी क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? आपके पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं, ए बी सी डी। तो आप सबको बता दूं कि रूसी क्रांति का जनक लेनिन को कहा जाता है। तो इसका कौन सा आंसर हो जाएगा? नंबर डी लेनिन। डी नंबर ऑप्शन सही रहने वाला है इसका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहन बगान किस खेल की टीम है? साथियों एक बात याद रखना, क्रिकेट वो खेल के जो भी क्वेश्चन आपके बनते हैं, जितने भी क्वेश्चन बनते हैं, तो इंडियन आर्मी के पेपर में खेल से आने वाले रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं पूरे याद कर लीजिएगा, क्योंकि खेल के क्वेश्चन इंडियन आर्मी में जरूर पूछे जाते हैं। तो एक क्वेश्चन आया हुआ है, मोहन बगान किस खेल की टीम है? तो साथियों जो मोहन बगान है वो फुटबॉल खेल की टीम है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Number A football. Third question है, विश्व का गहरा महासागर है, ठीक है। सबसे गहरा महासागर विश्व का है जो है, सबसे गहरा महासागर है प्रशांत महासागर। तो इसका नंबर क्वेश्चन आंसर कौन सा सही रहने वाला है? नंबर डी प्रशांत महासागर। नंबर चौथे का चौथा क्वेश्चन है साथियों, भारत की प्रथम बुलेट ट्रेन जोड़ेगी। ऑप्शन दिया है, दिया हुआ है दिल्ली व अहमदाबाद को, दिल्ली व मुंबई को, अहमदाबाद और मुंबई को, और अहमदाबाद व आगरा को। तो साथियों भारत की जो बुलेट ट्रेन है वो अहमदाबाद व मुंबई को जोड़ेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पाँचवें का, कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया? आपके पास ऑप्शन दिए हुए हैं आइंस्टाइन ने, ग्रेविले ने, चार्ल्स बाबेज ने, फैराडे ने। तो जो है कंप्यूटर का आविष्कार चार्ल्स बाबेज ने किया था, जिसको हम इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Number B Charles Babbage. Next question है साथियों नंबर छठवां, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? साथियों ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना जो है सोलह सौ ईस्वी में हुई थी, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नंबर ए सोलह सौ ईस्वी। सातवें नंबर का क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बहुत बार पूछा गया, रिपीट हुआ इंडियन आर्मी के पेपर में। भारत का राष्ट्रीय संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? तो साथियों भारत का जो राष्ट्रीय संग्रहालय है दिल्ली में स्थित है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Number C Delhi. SAARC के सदस्य कितने हैं?
सबसे पहले एक बात इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं कि साथियों, पहले इसका जो ऑप्शन में सात ऑप्शन दिया होता था तो आप सात सही करते थे, बट आपको ये नहीं करना है। अब जो है सार्क के जो सदस्य हो गए हैं वो आठ हो गए हैं, ठीक है। तो आप सही कहीं भी आठ देखोगे तो आठ सही करेगा, सही करिएगा तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नंबर सी आठ। सात आप सही नहीं करिएगा क्योंकि सात पहले थे, अब आठ हो गए हैं। नौवें नंबर का क्वेश्चन है, एक झंडा एक राष्ट्र का नारा किसने दिया था? तो एक नारा है तो वो किसने दिया था साथियों? ये नारा दिया था हिटलर ने। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, number C Hitler. Next question है नंबर दसवें नंबर का है, अक्षरधाम मंदिर किस राज्य में स्थित है? ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, मंदिर से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं आर्मी के पेपर में, ठीक है। तो अक्षरधाम मंदिर किस राज्य में स्थित है? आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो साथियों इसका आंसर जो रहने वाला है नंबर रहने वाला है बी का गुजरात, ठीक है। गुजरात राज्य में अक्षरधाम मंदिर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शन दिए हुए हैं मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, राजस्थान। साथियों आप सबको पता है कि हमारे भारत में सबसे ज़्यादा जनसंख्या उत्तर प्रदेश में निवास करती है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या रहने वाला है, उत्तर प्रदेश। नंबर बारहवीं का क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का कार्यकाल, उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? साथियों राष्ट्रपति हो या उपराष्ट्रपति हो, इन दोनों का कार्यकाल होता है पाँच वर्ष का, ठीक है। तो इसका आंसर क्या रहने वाला है, पाँच वर्ष। आप इस पर सही कीजिएगा तो इसका आंसर क्या रहने वाला, नंबर ए पाँच वर्ष। तेरहवें नंबर का क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी कृषि नहर का नाम बताओ, ठीक है। यमुना नहर, सिरहद नहर, इंदिरा गांधी नहर और अपर भारी देवास नहर। तो साथियों सबसे बड़ी नहर अपनी जो है इंदिरा गांधी नहर बनाया गया, ठीक है। तो इसका आंसर नंबर बी का रहने वाला है इंदिरा गांधी नहर। चौथे नंबर का चौदह नंबर का क्वेश्चन है, कालाहारी मरुस्थल किस देश में है? देखिए भारत में नहीं है, चिली में भी नहीं है, सऊदी अरब में भी नहीं है, तो ये कहाँ है, दक्षिण अफ्रीका में, ठीक है। तो इसका आंसर क्या रहने वाला है, दक्षिण अफ्रीका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है जीके का, निम्न में से छत्तीसगढ़ की राजधानी कौन सी है? साथियों इंडियन आर्मी के पेपर में राजधानी भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, आपको एक राजधानी देखने को मिल ही जाएगी, ठीक है। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आप राजधानी ज़रूर से ज़रूर याद कर लीजिएगा, ठीक है। छत्तीसगढ़ की राजधानी जो है आपकी रहती क्या है, रायपुर, ठीक है। रायपुर छत्तीसगढ़ की राजधानी है। तो पहला सेशन खत्म होता है। अब सेकंड सेशन में साथियों आपका जो है जीएस पूछा जाता है, मतलब साइंस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो साइंस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो पहला क्वेश्चन है साइंस का, कार्बन एवं हाइड्रोजन के यौगिकों को क्या कहते हैं? कई लोग साथियों इसको कार्बनिक यौगिक में टिक करके आए हैं और कई लोग कार्बोहाइड्रेट में, ठीक है। तो ये दोनों गलत है साथियों। कार्बन एवं हाइड्रोजन तो क्या बन जाएगा, हाइड्रोकार्बन। तो इसका आंसर क्या रहने वाला है, हाइड्रोकार्बन। नंबर सी का आंसर सही रहने वाला है, क्या है, नंबर सी हाइड्रोकार्बन।
नंबर सत्रहवें का क्वेश्चन है, थर्मामीटर में कौन सा पदार्थ प्रयोग होता है? साथियों ये क्वेश्चन आप सभी को बनना चाहिए क्योंकि आप सभी दसवीं, आठवीं, नौवीं सभी क्लासों में आप पढ़े हुए हैं। यदि आपसे नहीं बनता है तो आप पढ़ाई की और छोड़ दीजिए क्योंकि बहुत ईजी क्वेश्चन ये आप सभी को बनना चाहिए, ठीक है। तो इसका आंसर क्या रहने वाला है आपका? पारा। थर्मामीटर में पारे का प्रयोग किया जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नंबर बी, पारा। अठारहवें नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में से हृदयघात का कारण है। साथियों आप सभी को पता है हृदयघात किसके कारण होता है? आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, इसके कारण हृदयघात होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Number A, cholesterol. Number A का आंसर इसका सही रहने वाला है। उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है, इंडियन आर्मी के पेपर में एक बार और आपको बता दूं कि इंडियन आर्मी के पेपर में जो इसके रासायनिक संकेत वो भी पूछे जाते हैं, ये भी आप मोस्ट इंपोर्टेंट है। मैं आपको बताता जाऊंगा क्या क्या इंपॉर्टेंट है, तो ये भी आपके पूछे जाते हैं। सोडियम का रासायनिक चिन्ह है, तो इसका जो रासायनिक चिन्ह है एन ए रहता है, ठीक है। ये याद जरूर कर लीजिएगा, रासायनिक चिन्ह भी पूछा जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नंबर सी, रासायनिक चिन्ह क्या है? एन ए। तो बीसवें नंबर का क्वेश्चन है, बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? ऑप्शन है तांबा, सोना, एल्युमिनियम, टिन। बॉक्साइट जो है साथियों एल्युमिनियम का रासायनिक, एल्युमिनियम का अयस्क है, ठीक है। ए नंबर का उसका ऑप्शन सही होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, सल्फ्यूरिक अम्ल है। आपके पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं, H N O three, H two S O three, H two S O four, H C L, ठीक है। सल्फ्यूरिक अम्ल, इसको भी आप बहुत बार ये क्वेश्चन को देखे हुए हैं, तो इसका आंसर क्या रहने वाला है? H two S O four. इसका आंसर क्या होगा? Number B, H two S O four. तो इसका आंसर क्या होगा? Number B. Next question है साथियों, निम्न में से कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही है? सर्वग्राही मतलब साथियों वो ले सकता है और सर्वदाता मतलब दे सकता है, ठीक है। तो सर्वग्राही दोनों क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं। सर्वग्राही होता है आपका जो है ए बी प्लस है, ठीक है। सर्वग्राही ए बी प्लस है और सर्वदाता है ओ प्लस, ठीक है, ओ पॉजिटिव। तो साथियों इसका जो आंसर रहने वाला है नंबर ए रहने वाला है कि इसका सर्वग्राही कौन होता है, नंबर ए बी, और सर्वदाता कौन होता है, ओ पॉजिटिव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेबीज के कारण, रेबीज किसके कारण होता है? देखिए दूषित पानी से भी नहीं होता और दूषित भोजन से भी नहीं होता है, ठीक है, और प्रदूषण से भी नहीं होता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था और इसमें ऑप्शन भी बहुत अच्छे दिए हुए थे। सिंपल है, आपको ऑप्शन बिल्कुल साफ दिखाई देता हुआ कुत्ते के काटने से होता है, ठीक है। रेबीज जो है कुत्ते के काटने से होता है, तो इसका जो आंसर रहने वाला है आपका नंबर ए, कुत्ते के काटने से। चौबीस नंबर का है, ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत है। बिजली भी नहीं है, घर्षण भी नहीं है, बैटरी भी नहीं है। प्राकृतिक स्रोत है, बट जो है सबसे मुख्य प्राकृतिक स्रोत है आपका सूर्य, ठीक है। प्राकृतिक स्रोत में क्या जाता है? सूर्य। इसका आंसर क्या रहने वाला है आपका नंबर सी, सूर्य। पच्चीस नंबर का क्वेश्चन है साथियों, मोटर कार की हेडलाइट में कौन से दर्पण का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, तो इसमें बहुत से लोग कंफ्यूजन होते हैं कि उत्तल है, अवतल है, अवतल है, उत्तल है। मैं आपको बता दूं, मोटर कार की जो है गाड़ियों में है अवतल का प्रयोग किया जाता है, अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इसको आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, बहुत लोग इसमें कंफ्यूजन होते हैं, याद अच्छे से कर लीजिएगा। ठीक है, क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं इस टाइप के। तो इसका आंसर क्या रहने वाला है? नंबर सी, अवतल। छब्बीस नंबर का क्वेश्चन है, रेलगाड़ी के अचानक रुकने पर आदमी गिरता है, आगे की ओर झुकता है या पीछे की ओर झुकता है? साथियों आप भी सफ़र किए होंगे ट्रेन में, तो जो है रेलगाड़ी के यदि कोई सफ़र करता है साथियों तो वो जो है अधिकांशतः किसकी ओर झुकता है? पीछे की ओर झुकता है। जिसका आंसर क्या हो जाएगा? नंबर डी, पीछे की ओर। ठीक है, इसका आंसर नंबर डी हो जाएगा, पीछे की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो इसमें भी बहुत से लोग कंफ्यूजन होते हैं, तो इसका कई लोग हृदय में लगा देते हैं, कई फेफड़े में। तो साथियों मैं आपको बता दूं, इसका जो है रियल जो आंसर है वो है यकृत। ठीक है, लीवर, जिसको लीवर भी कहते हैं, यकृत हिंदी में कहा जाता है। तो गुरु, ठीक है, तो ये इसका आंसर रहने वाला है, क्या है? यकृत। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन आपका है जो है नंबर डी आंसर है, नंबर डी यकृत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिस्मोग्राफ का उपयोग क्या मापने के लिए किया जाता है? इस टाइप के क्वेश्चन या मतलब यंत्र किस क्या क्या से क्या मापा जाता है, इस टाइप के क्वेश्चन भी इंडियन आर्मी में बहुत पूछे जाते हैं। इस टाइप के क्वेश्चन भी आप जरूर से जरूर याद कर लीजिएगा। तो सिस्मोग्राफ से साथियों आप सबको पता है भूकंप, भूकंप मापा जाता है। ठीक है, भूकंप मापा जाता है इसको, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस यंत्र के बारे में जो है बहुत से क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या रहेगा? भूकंप। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विद्युत का एसआई मात्रक क्या है? एसआई मात्रक भी इंडियन आर्मी के पेपर में बहुत बार पूछा गया है। ठीक है, उनतीस नंबर का क्वेश्चन है, विद्युत मात्रा का एसआई मात्रक जो है आपका रहने वाला है एम्पियर। ठीक है, वॉट नहीं होता है, जूल भी नहीं होता और कुलाम भी नहीं होता, तो क्या होता है? एम्पियर। तो नंबर ए का आंसर सही हो, नंबर ए आंसर सही हो जाएगा एम्पियर। लास्ट लास्ट क्वेश्चन है नंबर बी सेक्शन का, हमारे शरीर में स्नायु क्या जोड़ते हैं? मांसपेशी से हड्डी को, हड्डी से हड्डी को, और मांसपेशियों से चमड़ी को, और मांसपेशियों से मांसपेशी को। तो साथियों जो है स्नायु जो है हमारे शरीर में हड्डी से हड्डी को जोड़ते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नंबर सी, हड्डी से हड्डी को जोड़ते हैं स्नायु। तो ये सेक्शन बी कंप्लीट होता हुआ साथियों, अब सेक्शन सी में आपके जो है रीजनिंग के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें आपके इकतीस से पैंतालीस क्वेश्चन रहेंगे, मतलब इकतीस नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट होकर पैंतालीस से रहने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों इसको स्टार्ट करते हैं। रीजनिंग के क्वेश्चन है, पहला दिया हुआ है, One upon two, one upon तीन, वन अपॉन फोर का योग क्या है, ठीक है साथियों। सिंपल आपको इसको अपने ऐसा कर लेना है, one upon two plus one upon three plus one upon four, ठीक है। आपने इसको प्लस कर लिए साथियों। इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपल इनका योग कर लेना है। इनका योग क्या रहने वाला है, इसका एलसीएम ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, बारह एलसीएम आ जाएगा। और इसका इसमें फिर आप भाग दे दीजिएगा, बारह का छः में कितने बार जाता है, दो का छः बार जाता है, प्लस तीन का तीन, तीन एकम तीन, तीन दून छः, तीन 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 तरका नौ, तीन चौके बारह, ठीक है। तो चार बार गया और इसका एक बार गया, ठीक है। तो यहाँ पर चार का तीन बार चार तिया बारह, तीन बार गया, तो टोटल कितना हो जाएगा इसका, छः चार दस, दस और तीन तेरह, ठीक है, तेरह बटे बारह, ठीक है। तो किसका आंसर ते, तेरह बटे बारह ऑप्शन में है यस साथियों, तो इसका आंसर क्या रहने वाला है, तेरह बटे बारह। तो इसका जो आंसर रहने वाला है नंबर ए तेरह बटे बारह रहने वाला है, ठीक है। तो ये इसका आंसर रहने वाला है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारह बटे पंद्रह माइनस सात बटे पंद्रह को हल करें। तो आप क्या क्या दिया हुआ है, एक मिनट इसमें इसको एडजस्ट कर लेता हूँ। क्या दिया हुआ है, ग्यारह, एक मिनट साथियों ये एडजस्ट नहीं हुआ है, एक मिनट। हाँ, क्या दिया हुआ है स्क्रीन पर कि ग्यारह बटे पंद्रह, ग्यारह बटे पंद्रह और सात बटे सात बटे पंद्रह को हल कीजिए, है ना। तो हम सिंपल है, बहुत इजी क्वेश्चन है, आप आराम से इसको कर पाएंगे। ग्यारह बटे पंद्रह माइनस सात बटे पंद्रह को हल कीजिए। तो सिंपल है साथियों, इसको पिछले जैसे करना है, इसका एलसीएम ले लेंगे तो इसका एलसीएम सिंपल है पंद्रह आ जाएगा और ऊपर क्या है ग्यारह, तो एक बार भाग जाएगा पंद्रह का पंद्रह से इसमें भी एक बार भाग जाएगा तो इसका क्या हो जाएगा सात बराबर ग्यारह में से सात जाएंगे कितने बचेंगे चार, और नीचे पंद्रह का आपका पंद्रह रहने वाला है, ठीक है। तो ये आपका आंसर रहने वाला है चार बटे पंद्रह। तो इसका आंसर क्या है साथियों, नंबर ए चार बटे पंद्रह इसका आंसर आपका सही रहने वाला है, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है साथियों, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। ओनली आपको दिमाग लगाना है, ज़्यादा पेन उठाने की ज़रूरत नहीं है, आप बगैर पेन उठाए भी इसको कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है x plus two whole twice two को हल कीजिए। क्वेश्चन दिया हुआ है x plus two whole twice two को हल कीजिए। तो साथियों इसमें एक सर्वसमिका लगती है, पहले वो सर्वसमिका मैं आपको बता दूं, इसके जो लगती है ए प्लस बी पूरे का होल स्क्वायर बराबर ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B, ठीक है, टू ए बी। तो ये इसका रहता है, तो इसको हम सर्वसमिका में इसको हम रख देंगे। तो ए के स्थान पर एक्स आएगा और बी के स्थान पर दो आएगा, ठीक है। तो ए का स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर, ठीक है, प्लस बी का स्क्वायर मतलब नहीं, ए का स्क्वायर मतलब एक्स का स्क्वायर, बी का स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर तो ये आपका रहने वाला है प्लस टू गुणित एक्स गुणित दो, ठीक है। तो एक्स का स्क्वायर प्लस चार प्लस चार एक्स, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये आंसर आ गया है डायरेक्ट निकल कर। देखिए सर्वसमिका में आपको रखना बस है एक्स का स्क्वायर प्लस चार प्लस फोर एक्स, तो आप देख लीजिए इसका ऑप्शन में होगा। तो ये देखिए इसका जो है ऑप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या रहने वाला है, एक्स का square plus four plus four x, ये इसका आंसर है, ठीक है साथियों। तो इसका नंबर बी का आंसर सही रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर चौंतीस का, two four nine whole of square, two four nine का की घात two minus two four eight की घात टू का मान बताइए। आपको इस प्रकार दिया हुआ है टू फोर नाइन पूरे का square minus two four eight पूरे का स्क्वायर, तो इसका मान बताइए कह रहा है, ठीक है। बिल्कुल इजी है, इसमें भी आपकी सर्वसमिका लगने वाली है। इसमें कौन सी सर्वसमिका लगेगी, इसमें ये वाली सर्वसमिका लगने वाली है, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ठीक है। तो ये सर्वसमिका क्या बन जाती है, ए माइनस बी और ए प्लस बी, ठीक है, ये सर्वसमिका लगेगी। तो इसमें सिंपल है, हमको मान बस रखना है, आप मान रख दीजिएगा तो इसका आंसर डायरेक्ट आपका क्या निकल के आने वाला है साथियों, फोर नाइन सेवन। आप इसमें मान रख दीजिएगा, सिंपल आपका आंसर निकल जाएगा फोर नाइन सेवन। सॉल्व करेंगे तो साथियों वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, मैं आपको इसका सर्वसमिका बता देता हूँ, आप इसमें जमा के इसका हल निकाल लीजिएगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फोर नाइन सेवन, नंबर ए, इसका आंसर क्या रहने वाला है, नंबर ए का, ठीक है। पैंतीस नंबर का क्वेश्चन है, बाईस अनुपात चौवालीस के अनुपात को सरल कीजिए, चौबीस अनुपात चौवालीस के अनुपात को सरल कीजिए। सिंपल क्वेश्चन है साथियों, सबसे पहले आपको क्या है इसको लिख लेना है, ठीक है। चौवालीस, बाईस अनुपात चौवालीस, चौबीस अनुपात चौवालीस को लिख लिए, तो इसको पहले आप काट दीजिए, ठीक है। चार से कट जाएगा पहले, चार एकम चार, चार एकम चार, चार छः चौबीस, ठीक है, कट गया। इसको आप फिर से, तो सिंपल है, आ गया आंसर छः छः अनुपात ग्यारह। ये देखिए आपका दिया हुआ है ऑप्शन में छः अनुपात ग्यारह। नंबर बी का आंसर क्या हो जाएगा, नंबर नंबर पैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा, नंबर बी छः अनुपात ग्यारह। छत्तीस नंबर का क्वेश्चन है, एक वस्तु का क्रय मूल्य दो सौ रुपये है, यदि उसे एक सौ अंठानवे रुपये में बेचा जाए तो हानि प्रतिशत क्या होगा। तो हानि प्रतिशत बोला हुआ है, तो क्रय मूल्य क्या दिया हुआ है, क्रय मूल्य दिया हुआ है आपका दो सौ रुपये, और बेचा किसने में, बेचा कितने में, एक सौ अंठानवे में, ठीक है साथियों। इसका सूत्र बनता है, आप पढ़े होंगे, C P minus S P upon C P. तो यहाँ पर आप मान रख दीजिएगा, सी पी मतलब सिंपल प्रिंटेज, तो दो सौ माइनस एक सौ अंठानवे अपॉन टू हंड्रेड, ठीक है। यहाँ पर गुणा आपका सौ करना है। तो सिंपल है साथियों, आपका जो है या, यहाँ सॉल्व कर लीजिएगा। सॉल्व करने के बाद जो है आपका सिंपल निकल के आ जाएगा। यहाँ पर आप उस सूत्र में जमा दीजिएगा, दो सौ माइनस एक सौ अंठानवे अपॉन दो सौ गुणित सौ। तो साथियों सबसे पहले आप एक शून्य से एक शून्य काट दीजिएगा और इसको माइनस कर दीजिएगा। तो इसका माइनस आपका क्या हो जाएगा, आपका जो है यहाँ पर दो आंसर, इसका दो हो जाएगा घटाने के बाद, और नीचे आपका ये दो बचा हुआ, ठीक है। इससे आप कैंसिल कर दीजिएगा तो आपका एक परसेंट आ जाएगा आंसर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक है क्या नहीं, ऑप्शन पर दिया हुआ है एक परसेंट, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, नंबर डी एक परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आयत का आकार बारह सेंटीमीटर है और ऊंचाई पाँच सेंटीमीटर है, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होगा। तो आयत का जो है साथियों क्षेत्रफल होता है एल गुणित बी, ठीक है। आयत का क्षेत्रफल एल गुणित बी होता है। तो आयत का क्षेत्रफल आपका क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में, आयत का क्षेत्रफल बारह सेंटीमीटर, तो बारह आपका आयत का क्षेत्रफल हो जाएगा, ठीक है। तो आयत का क्षेत्रफल क्या दिया क्या दिया हुआ है बारह, और आपका जो है आयत की ऊंचाई क्या दी हुई है, आयत का आधार बारह दिया हुआ है और ऊंचाई पाँच सेंटीमीटर दी हुई है। आधार मतलब एल और ऊंचाई मतलब बी, ठीक है। तो आधार क्या है बारह गुणित ऊंचाई क्या है पाँच, तो बारह पंचे क्या हो जाता है साठ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा साठ आंसर इसका रहने वाला है। देख लीजिए आप, इसका नंबर बी पर साठ ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा नंबर बी साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो संख्याएं दो अनुपात तीन के अनुपात में हैं, यदि प्रत्येक संख्या में पाँच जोड़ दिया जाए तब अनुपात पाँच अनुपात सात हो जाता है, तो बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए सबसे पहले क्या दिया हुआ है, दो संख्या दो अनुपात तीन के अनुपात में है, किसमें, दो अनुपात तीन के अनुपात में है, यदि प्रत्येक में पाँच जोड़ा जाए, दो अनुपात तीन के अनुपात में है। देखिए मैंने आपको जमा दिया हूँ, प्रत्येक में पाँच जोड़ा जाए तो यहाँ पर एक्स वैल्यू रखना पड़ेगा आपको, प्लस फाइव पाँच जोड़ दिए हैं तो यहाँ पर भी एक्स रखे प्लस पाँच आपने जोड़ दिया, ठीक है। तो क्या बन जाती है आपकी पाँच बटे सात हो जाता है, तो पाँच बटे सात मैंने ले लिया। अब इसको आपको तिर्यक गुणा कर देना है। तिर्यक गुणा करेंगे तो सात एकम सात, सात दूनी चौदह एक्स हो जाएगा ये, चौदह एक्स प्लस सात पना पैंतीस हो जाएगा ये बराबर, फिर यहाँ पर इसका तिर्यक गुणा कर देना है, पाँच तिया पंद्रह एक्स प्लस पाँचम पच्चीस, ठीक है, ये पच्चीस हो गया। अब यहाँ पर आप साथियों एक्स वाले को एक तरफ ले लीजिए और और बिगर एक्स की वैल्यू वाले को एक तरफ ले चलिए। तो एक्स वाले को आप इधर लेके आएंगे तो चौदह में से पंद्रह घट जाएंगे तो क्या बचेगा, यहाँ पर एक्स बचेगा, और यहाँ पर पैंतीस में तो पच्चीस घट जाएंगे तो क्या बचेगा, दस, ठीक है, दस बचेगा। तो अब यहाँ पर क्या बो, बोला है कि बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। तो बड़ी संख्या क्या थी अपनी, थ्री एक्स प्लस फाइव। तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे, थ्री एक्स प्लस फाइव, तो तीन गुणित दस कर देंगे बराबर प्लस पाँच कर देंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री गुणित दस बराबर तीस हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या आने वाला है आपका नंबर तीस, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका तीस, नंबर ए आपका जो है अड़तीस नंबर का नंबर ए ऑप्शन सही रहने वाला है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक क्रिकेट टीम के ग्यारह खिलाड़ियों में कोच और औसत आयु अठारह वर्ष है। यहाँ पर दिया हुआ है क्वेश्चन है, एक क्रिकेट टीम के ग्यारह खिलाड़ियों और कोच की औसत आयु अठारह वर्ष है। यदि कोच की आयु को निकाल दिया जाए तो औसत आयु हो जाएगी, कोच की आयु क्या है? तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है साथियों। तो हम इनकी औसत आयु निकालना है, ठीक है। औसत आयु क्या होगी, कोच की अलग निकालना है और इनकी अलग निकालना है। साथियों यहाँ पर क्वेश्चन है तो ठीक है, सबसे पहले क्या बोला है, एक क्रिकेट के ग्यारह खिलाड़ियों और कोच की औसत आयु अठारह वर्ष है, ठीक है। तो कोच के मिलाकर कितने हो जाएंगे, बारह, और औसत आयु क्या दी हुई है उनकी अठारह, ठीक है। तो इसको गुणा कर देंगे तो इसका गुणा में क्या हो जाएगा, दो सौ सोलह इसका आ जाएगा। फिर क्या दिया हुआ है, यदि कोच की आयु को निकाल दिया जाए, कोच की आयु और कोच को निकाल दिया जाएगा तो ग्यारह बचेंगे, और औसत आयु उनकी अठारह निकाल दिया जाए तो सत्रह इसकी औसत आयु रहने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका भी आप गुणा कर दीजिएगा तो इसका क्या हो जाएगा, एक सौ सत्तासी इसका गुणा करने के बाद आएगा। तो साथियों इसको आप माइनस कर दीजिएगा, दोनों की आयु का माइनस कर दीजिएगा तो सोलह में से सात गए तो आपका नौ बचेगा, और यहाँ पे दस में से आठ गए तो दो बचेगा, तो ये हो जाएगा उनतीस। तो कोच की जो आयु रहने वाली है आपकी उनतीस वर्ष रहने वाली है, ठीक है। तो उनतीस इसका आंसर रहने वाला है। तो यहाँ पर देखिए उनतीस ऑप्शन पर यस, तो इसका आंसर नंबर डी सही रहने वाला है। चालीस नंबर का क्वेश्चन है, एक घन में कितने सतह होते हैं? साथियों आपको सभी पता, सिंपल एक घन में छः सतह होते हैं, नॉर्मल सा क्वेश्चन है। तो इसका आंसर क्या होगा, नंबर सी। इकतालीस नंबर का क्वेश्चन है, पैंतालीस आदमी एक तालाब को पच्चीस दिन में खोदते हैं, तो यदि तालाब को पंद्रह दिन में खोदना हो तो कितने आदमी की ज़रूरत पड़ेगी? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए। तो इसका साथियों सबसे पहले मैं बता दूं, इसका एक सूत्र होता है एम वन गुणित डी वन, ठीक है, और एम टू गुणित डी टू। तो पहले दिन आदमी जितना खोदेंगे उसके दूसरे दिन आदमी के यहाँ पे रखा जाता है, ठीक है। सबसे पहले पैंतालीस आदमी, पहले कितने थे, पैंतालीस आदमी, तो यहाँ पैंतालीस आप लिख दीजिएगा। सेकंड क्या क्या बोला हुआ है सेकंड शर्त में, पैंतालीस आदमी एक तालाब कितने दिन में, पच्चीस दिन में। डी का संकेत दिन से होता है, पच्चीस दिन में, और एम का संकेत आदमी से होता है, ठीक है। पच्चीस दिन में खोदते हैं।
यदि तालाब को पंद्रह दिन में, मतलब कि एम की वैल्यू यहाँ पर नहीं दी हुई है और दिन की वैल्यू क्या दी हुई है पंद्रह, तो यहाँ पर क्या बोला है पंद्रह दिन में खोदना हो तो कितने आदमी की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ सिंपल है, आप इसको काट दीजिएगा, पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, तीन बार चला जाएगा, ठीक है, तीन बार गया। तो यहाँ पर आप पच्चीस का गुणा इसमें कर दीजिएगा, पच्चीस की पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस तिया पचहत्तर, तो इसका आंसर क्या रहने वाला है पचहत्तर। तो कितने दिन में कितने आदमी की जरूरत पड़ेगी पचहत्तर, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन पर पचहत्तर दिया हुआ है तो आज पर पचहत्तर नंबर डी का आंसर सही रहने वाला है, ठीक है। तो बयालीस नंबर का क्वेश्चन है, दो घनों के आयतन का अनुपात एक अनुपात सत्ताईस है तो पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात पूछा है, ठीक है। तो पृष्ठीय दो घन, दो घनों का बोला है, ठीक है, दो घनों का अनुपात आप अपन को लेना है और पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। दो घन बोला है तो दो घनों का पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात जो है वो रहता है, वो रहता है ए क्यूब रहता है, ठीक है। पृष्ठीय क्षेत्रफल है ए क्यूब, दो घन बोला है तो हम यहाँ पर दो घन लेंगे अनुपात ए क्यूब, ठीक है। यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे, पहले वाले घन की है एक और दूसरे वाले घन की कितनी है सत्ताईस, ठीक है, सत्ताईस है। तो यहाँ पर देखिए घन से घन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर इसका घन भी था, इसका घन भी था, यहाँ पहले ही बोला तो दो घनों का आयतन का अनुपात सत्ताईस है, ठीक है। तो यहाँ पर हम यहाँ पे पृष्ठीय, ये तो इसका घन हो गया, अब हम पृष्ठीय क्षेत्रफल ए बराबर कितना था, यहाँ पर हम इसकी वैल्यू पुट कर देंगे, यहाँ पर ए की घात तीन अनुपात ए की घात तीन, यहाँ पर एक अनुपात सत्ताईस है, ठीक है, सत्ताईस यहाँ पर दिया हुआ है, ए बराबर एक है और एक ए बराबर तीन है। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल का जो सूत्र रहता है, जो उनके पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात होगा, घन का घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल वो रहता है एक ए का स्क्वायर, सिक्स ए का स्क्वायर अनुपात सिक्स ए का स्क्वायर। दो घन दिए हुए हैं इसलिए हम दो बार पृष्ठीय क्षेत्रफल लगाएंगे तो ठीक है। तो छः तो आपका छः से छः कट जाएगा, ए का स्क्वायर मतलब एक का स्क्वायर, और यहाँ पर दिया हुआ है एक ही घात तीन मतलब आपका जो है तीन स्क्वायर सत्ताईस था तो सत्ताईस आपका कट जाएगा, तो वहाँ क्या बच जाएगा तीन। सत्ताईस का स्क्वायर क्या होता है तीन होता है, ठीक है। तीन का स्क्वायर आप करेंगे, तीन बार करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका सत्ताईस, तो एक अनुपात तीन आपका जो रहने वाला है। यहाँ पर आपको समझ में नहीं आएगा, देखिए यहाँ पर आप तीन गुणी तीन गुणी तीन करेंगे तो क्या हो जाएगा सत्ताईस हो जाएगा, तो ए का मान तीन आया है एक जगह और एक का एक का मान एक आया है। तो यहाँ पर देखिए ए का मान तीन दिया हुआ है तो यहाँ पर ए का ए कट जाएगा, यहाँ पर क्या बचेगा नंबर तीन, तो इसका ए का मान क्या हो जाएगा तीन, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा वन अपॉन एक अनुपात तीन, तो यहाँ ऑप्शन दिया हुआ एक अनुपात तीन, तो नंबर डी का आंसर सही रहने वाला है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो संख्याओं का महत्तम समापवर्तक ग्यारह है और लघुत्तम समापवर्तक सत्रह सौ है, यदि उनमें एक संख्या दो सौ पचहत्तर है तो दूसरी संख्या बताइए। तो ठीक है, दो संख्याओं का महत्तम समापवर्तक कितना है, ग्यारह है, ठीक है, और लघुत्तम समापवर्तक कितना है, सत्रह सौ है, सतहत्तर सौ है। तो ये हमने वैल्यू पुट कर दिए हैं, एक मिनट, ग्यारह गुणे सत्रह, सतहत्तर सौ, ठीक है, ये सतहत्तर सौ हमने वैल्यू पुट कर दिए हैं। इसके बाद क्या कह रहा है, यदि उनमें एक संख्या दो सौ पचहत्तर है तो दो सौ पचहत्तर पुट कर दिया हमने, तो दूसरी संख्या क्या होगी, गुणित सेकंड संख्या हमको ज्ञात करना है, ठीक है। इसको हम काट देंगे, ग्यारह से कट जाएगा ये, तो कैसे कटेगा देखिए, हम इसको काटते हैं अब। तो यहाँ पर हम इन संख्या को काटेंगे, ग्यारह गुणे सतहत्तर सौ बराबर दो सौ पचहत्तर गुणे सेकंड, ग्यारह से काट देंगे, ग्यारह एकम ग्यारह, यहाँ पर देखिए ग्यारह से कट जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, तो यहाँ पर कितना बचा, पाँच पचपन, ठीक है। अब इसको हम पाँच से कट जाए, ये पाँच से कट जाएगा, पाँचम पच्चीस, इसको पाँच से काटेंगे, पाँच एकम पाँच, एक बार गया, दो बचा, पाँचम पाँचम पच्चीस, दो पाँचम पच्चीस, पाँच बार गया। अब यहाँ कितना बचा, दो बचा, पच्चों के बीस और यहाँ जीरो, ठीक है। अब इसको फिर से पाँच से कट जाएगा ये, ये पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, तो यहाँ पर कुछ नहीं बचा, जीरो आ जाएगा और पाँच अट्ठे चालीस, तो तीन सौ आठ इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। ऑप्शन दिया हुआ होगा आपका तीन सौ आठ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नंबर ए सैंतालीस का तीन सौ आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हल करें पंद्रह का पंद्रह परसेंट। बहुत ही सिंपल है साथियों, पंद्रह आप कर लेना, पंद्रह गुणित यहाँ पर पंद्रह बटे सौ यहाँ पर कर लीजिएगा, पंद्रह का आप ऊपर गुणा कर लीजिएगा, ठीक है, पंद्रह का आप ऊपर गुणा कर लीजिएगा तो और दो अंक के बाद इसका आपको दशमलव लगा देना है, तो आपका पंद्रह गुणा करेंगे तो दो सौ पच्चीस आपका आने वाला है, और दो संख्या के बाद आप दशमलव लगा दीजिएगा तो यहाँ दशमलव लग जाएगा, तो टू पॉइंट टू फाइव आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है नंबर सी, इसका आंसर क्या हो जाएगा two point two five. Next question है, एक क्रिकेटर अपनी आठ पारियों में निम्न रन बनाता है, अट्ठावन, छिहत्तर, छियालीस, पैंतीस, छियालीस, पैंतालीस, जीरो, सौ, उनका रन औसत क्या होगा। सिंपल है, बहुत इजी क्वेश्चन है ये, अब बस आपको दिमाग लगाना है और औसत के सवाल बहुत इजी होते हैं। देखिए कैसा करना है, पूरे को जोड़ देना है, अट्ठावन प्लस छिहत्तर प्लस चालीस प्लस पैंतीस प्लस छियालीस प्लस पैंतालीस प्लस जीरो प्लस सौ, ठीक है। इनके पूरे का योग कर लेना है, तो इनका पूरे का योग कितना आ जाएगा, चार सौ। और संख्या कितनी दी हुई है गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो कितनी संख्या पूरे को जोड़कर इसमें नीचे भाग दीजिएगा आठ, तो बराबर इसमें भाग दीजिए तो आठ का चार, चार सौ में भाग दीजिए तो आठ पंचे चालीस, पचास इसका आंसर रहने वाला है, ठीक है। तो पचास आंसर देखिए ऑप्शन में पचास दिया हुआ है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पचास। अब सेक्शन डी आपका आ गया है, रीजनिंग का क्वेश्चन पूछा गया है इसमें, ठीक है। रीजनिंग का क्वेश्चन दिया हुआ है तो आपको अच्छे से करना है इनका क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, दिए गए विकल्पों में से क्रमशः अलग अलग पद दिए हुए हैं, ठीक है, तो इनको करिए। तो अलग अलग पद दिए हुए हैं, देखिए A B C E F G I J K M N O. तो यहाँ पे देखिए कितने पद छोड़ा है, ए बी सी, ठीक है, यहाँ पर डी नहीं है, ई एफ जी एच नहीं है, आई जे के एल नहीं है, एम एन ओ पी को छोड़ दीजिए, ठीक है। उसके बाद क्रमशः गिन लीजिए क्यू आर एस, तो यहाँ पर क्या आंसर हो जाएगा, number B Q R S इसका आंसर रहने वाला है। सैंतालीस नंबर का क्वेश्चन है, किसी सांकेतिक भाषा में ए बाय एस को बी ए टी लिखा जाता है और बाय बी वाई एस को क्या लिखेंगे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्या बोला है, ए, ए वाई एस को बी ए टी लिखा जाता है, ए वाई एस को क्या लिखा जाता है, B A T, B A T. तो देखिए यहाँ पर बी ए टी मतलब यहाँ पर प्लस एक किया हुआ है, मतलब ए प्लस बी तो कितना हो जाएगा ए बी। अब वाई को क्या है माइनस किया हुआ है तो एक क्या हो जाएगा वाई, और एस टी प्लस किया हुआ है मतलब एक प्लस किया हुआ है तो क्या हो जाएगा टी। अब यहाँ पर क्या बोला हुआ है, वाई बी वाई एस को क्या लिखेंगे। देखिए यहाँ पर एक प्लस किया हुआ है तो प्लस कर दिए गए, बी के बाद क्या आता है सी, प्लस सी कर दिए। यहाँ माइनस वन करना है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा ए आ जाएगा, और यहाँ पर एस के बाद टी आता है तो यहाँ पर भी आपका प्लस एक कर देना तो टी आ जाएगा। क्या लिखा जाएगा सी ए टी, ठीक है। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा सी ए टी, तो आंसर सी ए टी रहने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अड़तालीस का, विजय पाँच किलोमीटर दक्षिण की ओर चलता है। तो हमने इसका ये हो गया अपना पूर्व, ये हो गया पश्चिम, ये हो गया उत्तर, ये हो गया दक्षिण। तो क्या बोल रहा है ये कि विजय पाँच किलोमीटर दक्षिण की ओर चलता है। हमने इसको पाँच किलोमीटर ये ला लिए दक्षिण की ओर, ठीक है, और लंबा कर लेते हैं, पाँच किलोमीटर दक्षिण की ओर आ गया है। इसके बाद वह अपने दाहिने मुड़कर तीन किलोमीटर जाता है, तो दाहिने हमने इसको मोड़ दिए ये, ठीक है, दाहिने तीन किलोमीटर, ये पाँच आया, ये तीन आया, तीन किलोमीटर मोड़ दिए और पुनः अपने दाहिने मुड़ता है और पाँच किलोमीटर चलता है। फिर हमने पाँच किलोमीटर को चला दिए, ये पाँच किलोमीटर आ गया। वह अपने प्रारंभिक स्थल से कितनी मीटर दूर है, तो ये देखिए तीन मीटर ही तो दूर है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तीन। तो करेक्ट आंसर आपका तीन रहने वाला है। उनचास नंबर का आपका क्वेश्चन है, यदि सांकेतिक भाषा में एक पाँच सात आठ नौ को X T Z A L लिखा जाए और दो तीन चार छः को एन पी एस यू लिखा जाए तो उस सांकेतिक भाषा में दो तीन पाँच चार नौ को क्या लिखा जाएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है साथियों, देखिए इसको हम हल करते हैं। क्वेश्चन में एक बार और मिला लूँ, क्या बोला है, एक पाँच सात आठ नौ को क्या लिखा जाता है, X T Z A L लिखा जाता है, ठीक है। फिर क्या बोला है कि दो तीन चार छः को क्या लिखा जाता है, एन पी एस यू। तो उसी सांकेतिक भाषा में दो तीन पाँच चार नौ को क्या लिखा जाएगा, दो तीन पाँच चार नौ को क्या लिखा जाएगा। सबसे पहले देख लीजिए दो के स्थान पर क्या आया है, एन आया, तो एन पुट कर दीजिएगा। तीन के स्थान पर आपने किसको लिया है, तीन के स्थान पर पी को लिया है तो पी ले, ले लीजिएगा। पाँच के स्थान पर क्या दिया हुआ है, पाँच के स्थान पर आपका टी दिया हुआ है, तो आप पाँच के स्थान पर आपका पहले क्या दिया हुआ था, एस दिया हुआ था, ठीक है। तो आप क्या लीजिएगा, पाँच के स्थान पर एस ले लीजिएगा। चार के स्थान पर क्या क्या दिया हुआ था आपका, चार पाँच के स्थान, एक मिनट साथियों मुझसे गलत हो रहा है, फिर से दो के स्थान पर आपका ये देखिए एन था तो आपने एन ले लिए। तीन के स्थान पर पी था तो आपने पी ले लिए। फाइव के स्थान पर टी था आपका, ये देखिए टी, तो आपने यहाँ पर फाइव के स्थान पर टी लेना है, ठीक है, टी ले लिए। अब चार किसके संग, चार के सामने क्या दिया हुआ है, एस दिया हुआ है, ये देखिए चार के सामने एस दिया हुआ है तो हमने एस ले लिए। और लास्ट बता नौ, नौ के सामने एल है, ये देखिए तो यहाँ पे एल आ गया, तो इसका आंसर क्या होने वाला है, N P T S L. यहाँ पर ये दिया हुआ है N P T S L, इसका आंसर ये करेक्ट है, ठीक है। तो उनचास का नंबर सी ऑप्शन सही रहने वाला है। तो लास्ट क्वेश्चन है आपका, ये क्वेश्चन है दिए गए विकल्पों में से सही दी गई श्रेणी का रिक्त अंक ज्ञात कीजिए। सिंपल है साथियों, मैं आपको वैसे ही बता देता हूँ। देखिए लिख लेते हैं, आपको और कंफर्म हो जाएगा। एक चार नौ सोलह पच्चीस छत्तीस डैश दिया हुआ, उसके बाद चौंसठ इक्यासी सौ। देखिए एक का एक होता है, दो दो का स्क्वायर है, नौ नौ तीन का है, ठीक है, तीन गुणे तीन करेंगे तो छः, चार नौ छः पच्चीस, ये सब आपके स्क्वायर दिए हुए हैं, ठीक है। तो ये चार का हो जाएगा, पाँच का हो जाएगा, छः का हो जाएगा, यहाँ पर डैश दिया हुआ है और यहाँ पर देखिए आठ का दे दिया है, तो मतलब किसका छूट गया, सात का छूट गया। तो आपका आंसर क्या होने वाला है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो का दे दिया, तीन का दे दिया, पाँच का दे दिया, छः का दे दिया, सात का नहीं दे दिया, आठ का दे दिया, तो किसका स्क्वायर रहेगा यहाँ पर उनचास, मतलब सात उनचास आपका ये आंसर रहने वाला उनचास। तो ये क्वेश्चन पूरे आपके मैंने पूरा सॉल्व दे दिया हूँ साथियों। आई होप आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि नेक्स्ट वीडियो का आपको सही सफ़र मिलती रहे। साथियों यदि आप और क्वेश्चन पाना चाहते हो, मेरे पास बहुत से इंडियन आर्मी के पेपर है, अभी आप सॉल्व पाना चाहते हो तो आप कमेंट पर बताइएगा कि आपको नेक्स्ट किस पेपर पर सॉल्व चाहिए, तो मैं इसका सॉल्व लेकर आऊँगा। और साथियों कमेंट बताइएगा यदि कोई क्वेश्चन गलत हो गया होगा तो कमेंट बॉक्स पर इसका आंसर सही आप कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। और कमेंट करिएगा कि आपको नेक्स्ट कौन से पेपर का सॉल्व चाहिए। हमारा, हम हमारे चैनल पर इंडियन आर्मी के बहाली और उसके इंपॉर्टेंट जी के क्वेश्चन और मेन जो पेपर होते हैं उसका शेड्यूल लेकर आते रहते हैं। तो आई होप आपको पसंद आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Jai Hind, Jai bharat.